C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है नवी कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्थे पुस्तक गुलजारे उर्दू भाग एक पेश है नवी जमात के लिए उर्दू की मुआविन दर्शी किताब गुलजारे उर्दू अब प्रस्तुत है गुलजारे उर्दू भाग एक का सत्रमा पाठ अली सर्दार जाफ्री सफा अर्टालीस तारुफे शायर अली सर्दार जाफ्री पैदाईश उन्नीस सो तेरहा इंतिकाल दो हजार सेद अली सर्दार जाफ्री बिलरामपुर जिला गौन्डा उत्तर प्रदेश में पैदा हुए लखनव, दहली और अलीगड में तालीम हासिल की तालीब इल्मी के जमाने से ही तरकी पसंद तहरीक में शामिल हो गए लखनव से एक रिसाला नया अदब निकाला मुंबई में मुस्तकिल सकूनत अख्तियार की और वहीं उनका इन्तिकाल हुआ सर्दार जाफ्री की शायरी में सियासी, कौमी शओर, कुवत और तवानाई, उमंग और अवामी मसायल की अकासी मिलती है और इन्सान दोस्ती के जजबाद भी नुमाया है उन्होंने जुल्म और नाइनसाफी के खिलाफ आवाज उठाई तबकाती कश्मकश उनकी नजमों का खास मौजू है नई दुनिया को सलाम, खून की लकीर, एशिया जागुठा, अमन का सितारा, पत्थर की दीवार और एक ख्वाब और उनके शेरी मजमुए हैं नसर में भी उनकी कई किताबे हैं उनमें तरकी पसंद अदब, लखनों की पांच रातें और पेगंबराने सुखन मारूफ हैं सफा उननचास नजम गोशायर अली सरदार जाफरे की नजम मेरा सफर अब पेश है नजम को शाहर अली सरदार जाफरी की नजम मेरा सफर फिर एक दिन ऐसा आएगा फिर एक दिन ऐसा आएगा आँखों के दिये बुच जाएंगे फिर एक दिन ऐसा आएगा आँखों के दिये बुच जाएंगे हाथों के कमल कुमलाएंगे और बर्गे जबान से नुक्त उसदा की हर तितली उड़ जाएगी एक काले समंदर की तह में कलियों की तरह से खिलती हुई फूलों की तरह से हस्ती हुई सारी शकलें खुजाएंगी खुंकी गर्दिश दिल की धड़कन सब रागनिया सो जाएंगी और नीली फजा की मखमल पर हस्ती हुई हीरे की ये कनी ये मेरी जन्नत मेरी जमी इसकी सुबहें इसकी शामें बे जाने हुए बे समझे हुए एक मुश्ते गुबारे इनसां पर शबनम की तरह रू जाएंगी एक मुश्ते गुबारे इनसां पर शबनम की तरह रू जाएंगी हर चीज भुला दी जाएंगी हर चीज भुला दी जाएंगी यादों के हसीं बुद्खाने से हर चीज उठा दी जाएगी फिर कोई नहीं ये पूछेगा सरदार कहां है मैफिल में सफा पचास फिर कोई नहीं ये पूछेगा सरदार कहां है मैफिल में लेकिन मैं यहां फिर आऊंगा लेकिन मैं यहां फिर आऊंगा बच्चों के दहन से बोलूंगा चिडियों की जबा से गाऊंगा जब बीज हसेंगे धर्ती में और कोपलें अपनी उंगली से मिट्टी की तहों को छेडेंगी मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आखें फिर खोलूंगा सरसब्ज हतेली पर लेकर शबनम के गत्रे तोलूंगा मैं रंगे हिना आहंगे गजल अंदाजे सुखन बन जाऊंगा रुखसारे अरूसे नौ की तरहा हर आँचल से छिन जाऊंगा जाडों की हवाएं दामन में जब फसले खिजां को लाएंगी रहरू के जबां कदमों के तले सूखे हुए पत्तों से मेरी हसने की सदाएं आएंगी धर्ती की सुनहरी सब नदियां आगाश की नीली सब जीलें हस्ती से मेरी भर जाएंगी और सारा जमाना देखेगा हर किस्सा मेरा अफसाना है हर आशिक है सरदार यहां हर माशू का सुल्ताना है हर किस्सा मेरा अफसाना है हर आशिक है सरदार यहां हर माशू का सुल्ताना है मैं एक गुरेजा लमहा हूं अयाम के अफसुंखाने में मैं एक गुरेजा लमहा हूं अयाम के अफसुंखाने में मैं एक तडबता कत्रा हूँ मस्रूफ सफ़ड जो रहता है माजी की सुराही के दिल से माजी की सुराही के दिल से मुस्तक्बिल के पहमाने में मैं सोता हूँ और जागता हूँ और जाक के फिर सो जाता हूँ सदियों का पुराना खेल हूँ मैं, मैं मर के अमर हो जाता हूँ सदियों का पुराना खेल हूँ मैं, मैं मर के अमर हो जाता हूँ सदियों का पुराना खेल हूँ मैं, मैं मर के अमर हो जाता हूँ सदियों का पुराना खेल हूँ मैं, मैं मर के अमर हो जाता हूँ सवाल नमबर एक इस नजम में शायर ने जिन्दगी की किस हकीकत को वाज़ किया है? सवाल नमबर दो हर आशिक है सरदार यहां, हर माशू का सुल्ताना है. मुंदर्जा बाला शेर में सरदार और सुल्ताना कौन है? शायर ने इन दो नामों को बयान करके क्या कहने की कोशिश की है? सवाल नमबर तीन यह नजम आपको कैसी लगी? लिखे इसी के साथ ये सबक खत्म हुआ गुलजार अर्दू भाग एक का सद्रवा पाठ यहां समाप्त हुआ इसके बाद पाठ अठा रहां आता है प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T.